अस्सलाम अलेकुम और रह्मतुल्लाह यहां परकातू इत्तिहाद नून में आप सभी का खेर मगदम है भारत और अश्रलिया फाइनल मैच के वाद अलग-अलग बहस मभासत देखने को मिल रहे हैं के शिखस्त के लिए कौन जिम्मेदार अब प्रधान मंतरी को ही कुछ पर एक नजर डालते हैं आज रियासती वजिर अधाखला जी परमिश्वर ने बेलगाम दोरा कर चार तारिक से होने वाला दिवेशन का जाइजा लिया और साफियों को अपने बेलगाम दोरे का मकसद बयान किया इस वक्त एमेल आसिफ से कमिशनर और बेलगाम सिद्रा मप आप आप ही मौझूद रहें इवस्थू बेलगावी पत्रणदा मत्थू बेलगावी नामांतर तिल्लेया पदिशेलने एन्न माणिदेलें अनेक विचारगड़ना अवरू ना गमनके दंदीता है अदू भाणामुक्या अदू सेक्यूरिटी इर बोदू अथवा बेर बेरे अंतरिक वाधनत विचारगड़ना इंटनली नाप निम ग्यावदू नो हेलो एड़ तक अन्त अनेक विचारगड़ने बोदू अधनला इंटेलिजेंस सेंसिटेज मारी अधिक वेल शुक्त अबंद भुष्टू वहला माड़ वैको वहला ना ना उपनाट पूरिते विचारगड़ना को दलित समाज और बीम सेना की जानम से मतालबा पेश करते हुए कहा के कुडू कुकडोली में दलित समाज पर आलाजाद के लोग जल्म कर रहे हैं दलित समुदाए के किसानों के लिए काफी मुश्किल हो रहा है लहाजा इंतजामिया इसमें दखल देते हुए दलित किसानों का इंसाब दिला इसा कहा गया इस वक्त भीम सेना के कारकुनान कसीर तैदात में मौजूद रहे आजथनी के मिले लक्षमन साओधी ने कहा के जनुवरी 26 के बाद कई सारे बाजपा लेडर्स कॉंग्रेस में शमुलियत इख्तियार कर सकते हैं जहां आप्रेशन कमल की चर्चा हो रही थी अब आप्रेशन हस्त भी जारी है ऐसा आवाम में कहते वे देखा लाया करनाट के दली इपत खेतर दली कॉंग्रेस पक्षवर ने गयल्स लिक्के इगागले नाव ब्लुपरिंट रेडी माड़कूंटी ली आ नीटे दली नाव मुद्स आज किनर समाज की जानिब से बिल्गाम में प्राइड वाक किया गया तकरिबर पांसों जिवी जायत किनरों ने इसमें शिर्कत फर्माई और कुमार गंदर रंगमंदीर पहुंच यहां यह जलास भी हुआ इनका कहिना है किनर भी समाज का एक इससा है पर इन्हें अलग थ स्वत तंत्रा नम्मली एन इदे नम्मतन एन इदे अन्नो दुन तोरूधु पोस करे नामु इदनना नम हेम्मे नड़िगे अंता करिता है दिवी प्रती वर्षन नोम आर्था इदु नम्म नड़िगे हम्मे नड़िगे वंदु नमली एन इदे एष्ट जना नाम इदे एगल नाम इदे विविधित लिए कत इदे समयज दा अविवाज अंगान नांते करन थे वोदु शमयज याकी इरीती नोड़ित याकी बिक्षाटेने बंद रप्पा इरु कष्टा कोट्रों इरु तोंदरे कोड़के बरतार नाम इदे करन दनुकोड़ा कोवब बेड़ि समुदा इलली समान तेनक आपार कोवे को यलनरंती इक्वाल्मेंट इनुर्मेंट सिख बेको आगे नमन्मनू तम्मन ते इक्वाल्मेंट अग नोड़ बेकरू नंगुद देश बेलगाम साउथ के मेले आवई पार्टिल पर रिश्वत खोरी के इल्जामात बार बार लगते रहे हैं लियाज आज पी डबलुड मौकमा के एक वफद ने गोवावेस के खाउखटा पहुच कर यहां के दुकानदारों के कागजाद की तप्तीश की जिससे यहां कुछ द देर तक नारे बाजी भी की गई यह मेरे आवई पार्टिल पर रिश्वत खोरी के इल्जाम के थेद खाउखटा चर्चा का मौसु बन्ता जारा फूर्नी वेक्ति बच्टिए नम्में गोथ्तीला इगा नम्म्म एन आदेश यहेदे यारू बूला ओनर यारे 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 तरों अवर्ण पग्या माहिती नीडियंत यडिए दर जोधिए नम्म लोकोपीला एकें अंच्किय माड़ीदेगे वागी देए अनु इल्लों तो अधनु कोड़ परिशिल नम्माले सरगर के वरदी माले वरदीमादू अब आज के मौजूग की तरफ बढ़ते हैं वैसे कल के मैच का तसकरा तफसरा हर तरफ जा रही है भारत की टीम ने अब तक तमाम मैचों को जीत लिया और आखर फाइनल मैच यह हर गई अस्ट्रलिया की बात की जाए तो दो मैचों में हर का मुझ देखना पड़ा इसके पा पूर मजाग उड़ाए जा रहा है तरफ हम भी इसके खिलाफ है क्योंकि मुल्क के वजिर आजम का मजाग इसकदर नहीं बनना चाहिए अगर पूरा सोशल मेडिया देखेंगे तो कुछ लोगों इसहार के लिए मोदी को ही जिमदार ठेहराने की कोशिश किया है कुछ प्रदानमंत्री का कुछ लिहाज हमारे मुल्क में है कि नहीं इस सवाल भी जहन में आ जाता है पहले इस वीडियो को देखते हैं अरे बक्तुभिया बड़े कुछ से में लग रहे हो क्या बात हो गई कर रहा यार देश के लिए कर रहा है और जहां यह मौका मिलता है वहाँ इवेंट बनाने की कोशिश में अपनी मौझूदगी दर्ज कराते रहते हैं जाहिर वजरियाजम का हर काम सियासी पसमंजर या सियासी मुफात हासिल करने के लिए होता है इसा है बारहा का भी जाता है लियाजा इसी दवराने एक और बात का जिक्र भी जारी है और वो है पिछले साथ दिनों से 41 मजदूर उत्तराकंड की सड़क बनाते हुगा टनल में फसिव हैं मजदूरों के परिवार वहां इंतजार में बेटे हैं कि कभी ने जिन्दा देखी कुछ परिवार वालों का कहना है कि मजदूरों के हारत बिगड़ती जा रही है इन्हें बखार हैं इनक लेकिन मजदूरों के घर वाले हुकूमत के रवाय से गुस्से में अब 41 मजदूरों को देखने के लिए तो वजिर्याजम नहीं गये लेकिन वर्ड कप फाइनल मैच देखने पहुंच गए इस पर भी चर्चा जा रही है खैरा फाइनल मैच में तो गये लेकिन यहां जिस वजिर्याजम इस तरह बरताव किया कुल में लाकर फाइनल मैच काफी चर्चा में है उस्ट्रया के कप्तान इससे भी आगे बढ़ते हुए वजिर्याजम ने जो कप इन दिया था उस वर्ड कप पर पाउं रखकर तश्वीर खुद ही वायरल करें अब यह भी हजीब कह सक करते क्या या फिर इसे दूद से नाला देते मतलब इस वर्ड कप के कई पहलों देखने को मिल रहे अब भक्त कही पर भी पहुंच कर जैश्री राम का नारा लगाते रहते अब उन्हें लगता है कि इस तरह से वारत विश्वरू या तो भारत के पैचान पूरी दुनिया म मखलूक आई है देखते हैं यह भी वीडियो अब यह अब यह आपने देखा कि वीडियो में कैसे ओ नारा मक्सूद नारा लगा कर इन्हें बड़ी खुश्यमिल से अब इस तरह के हरकतों से क्या वाकई देश की गरी में मर्तबा बुलंद हो जाता है और सबसे ज्यादा ज अस्ट्रलिया का ही जॉनसन जिसने मैदान में पहुंचकर विराट कोली को जाकर मिले और अब इसे खिरासत में लिया गाया है चर्चा इसलिए नहीं हुई कि इसने मैदान में घुश कर विराट कोली से मुलाखात की चर्चा इसलिए क्योंकि बेबाकी के साथ इसने गिरफ फलस्तीन के साथ खड़ा हूँ अभी जॉनसन पर आई पी सिदाफा 332 के तहत मुकदमा दर्श किया गया है जो भी वो इसने दुनिया को क्या पैगाम देना था वो दे दिया बारत के मुसल्मानों को भी मजलूमें के साथ खड़े होने के लिए जुर्रत भी उस मियार की करनी होगी कोई बताए तो सही के जॉनसन जिसका ना कोई इमानी रिष्टा है ना कलमे की मुहबत पर आज भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो जालिम और मजलूम का फरक करते हैं और शलेकाई रहने वाला मैं 24 साल का जॉनसन आखिर हमारे यहां पर 24 साल में मुसलिम नौजवान कि इस तरह की जैनित रखते हैं क्या क्या करते हैं और कहां कहां बैठते हैं क्या कैसी सोच होती है इनकी किस नजरिया रहता है इसे भी समझने की जोट है लेकिन 24 साल के जॉनसन ने पूरी दुनिया को यह पैगाम दिया कि जालिम और मजलूम और मजलूम के साथ हम खड़े है खेर यूँ देखा जाए तो पूरे वर्ल्ड कप में अगर यही खिलाडी है तो वो यही बच चुका है इसका मुझारा दुनिया वर में किया जा रहा है सभी जानते हैं कि पिछले दो मैने के करीब हुआ इसराहिल फलस्तीन जंग जा लिए भारत में तो फलस्तीन के हक में दुआ मांगना भी जुर्म हो चुका है देली में दुआ मांगने पर इमामों को नोटिस दिया गया है एक बात तो वाज़ हो जाती है कि आपको जुरत करनी होगी अब जो अंसल का फलस्तीन के मुसलमानों से क्या रिष्टा अब इसने फलस्तीन का टी-शिट पहन कर मैदान में जाकर जिस तरह पैगाम दिया इसे भी समझनी की जुरत है मैस बात है कट्टा कमिटी में फिजुल के बहाज लेज ठोस एक्दाम भले न करते हो क्योंकि फलस्तीन के हक में भारत के मुसलमान दुआई कर सकते हैं कुछ जगां पर रेलिया भी निकली है बच्चों के माओत के मंजर बेचायन कर देते हैं भारत में तो इसराइली हमायतों की भीड है अन्दवक्तों को इसराइल से बेंतिया महबत है क्योंकि इसका सीधा जवाब मुसलिन दुश्मनी किसे हो कुछ नहीं है इसराइल का जण्डे जवीन पर चस्पा करने की जुर्में भी मुकतमेदार किया गया थे अब इसराइल को लेकर पुलिस मुक्मा को इतनी भी क्या महबत है और इतनी क्यों संजिदाई ये भी समद से बार है क्योंकि आप भारत का भी नजरिया बदल रहा है क्योंकि पूरी दुनिया आप इसराइल के खिलाफ व हो रही है भारत ने भी इस Бार इसराइल के मुखालिफत में ओटिंग की है आज का मुजू कैसा लगा इस पर जरूर कमेंट करें इत्याद लूद देखने के लिए शुक्रिया अधाफीस